प्यारी खाने शुक्रवार को बड़ा ताजबा की आजार कॉनली परिसर में सान या मुस्लिम समाजबंदों से मिलकर उनकी समस्या जानी इस समय उनके साथ विशेश रूप से समाज की कई लोग मौचुद थे इस बैठक के दुरान प्यारी खान समेट स्तान या मुस्लिम पांधों मौचुद थे जहां मौचुद लोगों ने मंच के समख्ष अपनी समस्या बताई जहां बड़ी संख्या में लोग मौचुद थे गौरतर भे कि रमजान का पाक महरा चल रहा है जिसके चलते सभी मुस्लिम भाई दिन पर अपना फर्ज अदा करते वे राग के समय समाज के उठान एवं प्रकती के विशे में चर्चाओं में सभाग देते हैं इसी संकलपना के तहट हज़र बाबा ताजुतेर रह्मतुला अले ट्रस के चेर्मयान एवं मुस्लिम समाज के वरिष्ट सामाजी कारिकर्टा प्यारी खाने शुकरवाद को बड़ा ताजबाक स्थीत आजात कॉनली परिसर में सारी मुस्लिम समाज बंदों से मिलकर उनकी समस्या शानी इस वत प्यारी खानदे समाज के उतान एवंब प्रगति के विशे में समाज से अपनी प्रतिकरियायस साचा की मैं आपको यहां जगाने के लिए मैं आपको बताने के लिए हैं कि आपके पास कि बारगणिंग का कितना बड़ा पावर है जिस समाज के दो परसंट लोग होते जिस समाज के दो परसंट लोग होते वहाँ पे CM, PM, खासदा, रामदा, रिमेले महापौर, राज्यपाल सब कुछ, सब कोई जाते है लेकिन हमारे पास कोई नहीं आता क्या कभी इस पे किसी ने सुचा है कभी सोचा है हमारे पास कोई नहीं आता आप अगर बोलोंगे के कांग्रेस को मारना मैं वहापे भी मार दूँगा आप अगर बोलोंगे राका को मारना मैं वहापे भी मार दूँगा आप बोलोंगे सिव शेना को मारना मैं वहापे भी मार दूँगा लेकिन इसकी guarantee कौन लेगा कि मेरे समाज को वो क्या देगा है कोई guarantee लेने वादा तो हम क्यों ओट ऐसे मार देते हैं बिना कुछ मांगे बिना कुछ किये गटकरी साब मेरे से एक सवाल बार-बार करते है क्या तेरे समाज के बच्चों ने आटो चलाने का ठेका लेके रखा है कबाड़ी की दुकान का ठेका लेके रखा है चाई की होटल का ठेका लेके रखा है पान के ठेले का ठेका लेके रखा है इसकूटर के गैरेज का ठेका लेके रखा है क्या तेरे समाज के बच्चे डॉक्टर नहीं बन सकते अच्छे इंजिनियर नी बन सकते अच्छे बिजनेसमेन नी बन सकते अच्छे पिलियर नी बन सकते तो दोस्तों इसमें गलती किसकी है इस दो रांस्तानी परिसर में बचुत लोकों ने भी अपनी प्रतिक्रियास साचा की है के नेतरूत के अंदर के हमारे समाज के अंदर जागूरता पैदा होना चाहिए और आदमी पसमान्दीगी से निकल करके ऊची सोच का मालिक बने ये कोशिश हमारे इस मन से की जा रही है यहां प्यारे भाई ने जिस तर्गे से हमारे कौम के हुसला अभजाई की है और कौम के रहनमाई की है उस बात हम तमाम लोग उनके साथ है हर बार मुस्लिम समाज कॉंग्रेस से जुड़ा रहा देश की भलाई और तरकी के साथ रहा है लेकिन उनके साथ रहते रहते उन्होंने हमारे ऐसे हलत कर दिये कि हमको आटो निक्षा, साइकिल ये सब सुदारने पर मजबूर कर दिये अब भी हमारा आज बनी सो पैतालिस से लेके बनी सो पैतालिस में आप देखेंगे तो हाईयर एड्यूकेशन मुस्लिम स्का था लेकिन अभी ऐसे हाला थे कि मुस्लिम की बच्चे बिचा रहे आटो चला रहे है कोई होटल से ला रहे है बड़ी पसमांदी जिंदेगी में अ पैदा हुए यह उप राजदानी है नागपूर बफ मिनिस्टर कित्ते सारे मुस्लिम साय कोई डेलप्मेंट नहीं किये एक बफ मिनिस्टर तो आई से आए कि उन्होंने जो बफ की लाइन थी वही लेके भाग गये फिर हम लोगोंने कॉंग्रेस में रहते भी फिर राजकुमार जैसे और मुसल्मानों की बहुत बुरी हाल है और ऐसी हालत रहे तो हम लोग बिल्कुल खतम हो जाएंगे देश से कैमरा परसंट राजकुमार बहुड के साथ अभिशेक पांसी के रिपूर